Hi guys, welcome back to my YouTube channel. और मुझको उम्मीद है आप सब ठीक होंगे, बहुत सभी अच्छी सेहत में होंगे। सो, ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है गाइस। सो आप पूरी एंड तक इसको ज़रूर देखना है। इसमें हम देखेंगे कि आपके कौन सी टेस्ट टेस्ट डेट है आपके लिए बेस्ट होने वाली है for both academic and GT, और कैसे कौन सी डेट अच्छी है, कौन से टॉपिक्स इंपॉर्टेंट है, ऐसे टॉपिक्स। तो ये सारा हम कवर करेंगे, पूरा ओवरव्यू देखेंगे इसका। So make sure you subscribe to my channel and don't forget to share this video with other students as well. So let's get started guys. तो हमारे पास चार डेट्स अवेलेबल हैं। फर्स्ट इज़ फोर्थ फेब जो सिर्फ अकेडमिक स्टूडेंट्स के लिए। नेक्स्ट इज़ इलेवेंथ जो है दोनों के लिए, जीटी और अकेडमिक्स के लिए। नेक्स्ट इज़ सिक्सटीन जो सिर्फ अकेडमिक स्टूडेंट्स के लिए। नेक्स्ट इज़ ट्वेंटी फिफ्थ जो है अकेडमिक एंड जीटी के लिए। तो ये चार डेट्स अवेलेबल हैं। तो हम पहली डेट देखते हैं फोर्थ February. तो इस दिन जो रीडिंग अकेडमिक होगी वो मॉडरेट होने वाली है गाइस। तो इस दिन रीडिंग थोड़ी मुश्किल आ सकती है। तो अब अगर आपने एग्ज़ाम नहीं भरा अभी तक तो मेक श्योर कि आप ये डेट को ड्रॉप कर सकते हो। Rest is your decision guys. तो अगर आपको दिक्कत होती है रीडिंग में तो मैं तो पर्सनली कहूँगा आप, आप इस डेट को अवॉइड करें। तो आप इसकी जगह कोई और डेट बुक कर सकते हैं। तो इस दिन जो रीडिंग रहने वाली है वो थोड़ी मुश्किल रहने वाली है गाइस। अगर लिसनिंग की बात करें तो लिसनिंग का जो लेवल रहेगा वो रहेगा easy to moderate guys, but make sure आप जो एक्सेंट्स होते हैं उनकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। अगर राइटिंग टास्क वन की बात करें तो इसमें हमारे पास बार, टेबल एंड पाई आ सकते हैं, और टास्क टू में opinion essay and discussion with opinion essay, तो ये कैटेगरीज आ सकती हैं। अगर ओवरऑल लेवल की बात की जाए तो इस दिन एग्ज़ाम रहेगा मॉडरेट गाइस। सो इस दिन एग्ज़ाम थोड़ा मुश्किल होने वाला है। सो आगे बढ़ते हैं हम इलेवेंथ February जो कि बेस्ट डेट रहेगी एकेडमिक स्टूडेंट्स के लिए गाइस। तो अगर आपने पेपर नहीं भरा और आप फिल करने की सोच रहे हैं, you can go with eleventh Feb. तो ये डेट बेस्ट रहेगी एकेडमिक स्टूडेंट्स के लिए गाइस। अगर रीडिंग की लेवल की बात करें, इस दिन जो रीडिंग का लेवल रहेगा एकेडमिक स्टूडेंट्स के लिए वो रहेगा ईजी गाइस। अगर जीटी रीडिंग की बात करें तो जीटी रीडिंग का लेवल रहेगा ईजी टू मॉडरेट। अगर लिसनिंग की बात करें for both academic and GT तो अगेन जो लेवल रहेगा लिसनिंग का वो रहेगा easy guys. But make sure again कि आप प्रैक्टिस ज़रूर करके जाएं, कैरिड अवे ना हो प्रेडिक्शन वीडियोस से। Next is writing task one academic, इसमें हमारे पास टेबल, बार एंड मैप आने वाला है गाइस। तो इस तीनों के आने के चांसेस ज़्यादा हैं। इन इन कैटेगरीज, तीनों कैटेगरीज इंपॉर्टेंट है, इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें। Next is writing task two academics, इसमें हमारे पास प्रॉब्लम सोल्यूशन आ सकते हैं, discussion with opinion and opinion based essay. अगर राइटिंग टास्क वन जीटी की बात करें तो हमारे पास फॉर्मल लेटर आ सकती है, और टास्क टू में आ सकते हैं opinion essay and outweigh category. Outweigh category भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है गाइस। अगर ओवरऑल लेवल की बात करें, जो लेवल रहेगा इस दिन एग्जाम का वो रहने वाला है ईजी गाइस।
So moving ahead to the sixteen February, तो इस दिन जो एग्ज़ाम होने वाला है गाइस, जो इस दिन एग्ज़ाम रहेगा ओवरऑल ओवरऑल लेवल की बात कर रहा हूँ इस दिन एग्ज़ाम की, वो रहेगा ईजी टू मॉडरेट गाइस। अगर रीडिंग अकेडमी की बात करें तो रीडिंग अकेडमी का लेवल भी रहेगा easy to moderate and listening का लिसनिंग का भी लेवल रहेगा easy to moderate guys. So अगर राइटिंग टास्क वन की बात करें तो हमारे पास process diagram, bar and table, तो इन तीनों में से कोई ना कोई क्वेश्चन आपको आ सकता है गाइस। अगर टास्क टू की बात करें तो discuss both sides and give your opinion and opinion based essay, तो ये आपके पास आ सकते हैं। So moving ahead to the last date which is twenty fifth February, जो कि है best for GT students. जी बिल्कुल आपने सही सुना कि जो जीटी स्टूडेंट्स के लिए जो बेस्ट डेट रहने वाली है February में वो रह सकती है ट्वेंटी फिफ्थ। तो मेक श्योर आप इस डेट को अप्रोच करें, इस दिन आप, आप अपना एग्ज़ाम फिल कर सकते हैं गाइस। अगर रीडिंग अकेडमिक की बात करें तो इस दिन जो लेवल रहने वाला वो रहेगा ईजी टू मॉडरेट गाइस। अगर जीटी रीडिंग की बात करें तो इस दिन जो लेवल रहेगा वो रहेगा सुपर ईजी, तो काफ़ी ईजी रहने वाली है रीडिंग गाइस जीटी स्टूडेंट्स के लिए इस दिन। तो अगर लिसनिंग की बात करें for both GT and academic, तो इसमें इस दिन हमारा जो लेवल रहेगा लिसनिंग का वो रहेगा ईजी टू मॉडरेट गाइस। अगर राइटिंग टास्क वन अकेडमिक की बात करें तो हमारे पास पाई, टेबल एंड बार आ सकता है और सेकंड टास्क टू अकेडमिक्स में हमारे पास आ सकता है opinion based essay and outweigh category, तो ये इंपॉर्टेंट है गाइस। अगर राइटिंग टास्क वन की बात करें जीटी के लिए तो जीटी के राइटिंग टास्क वन में हमारे पास आ सकती है informal letter. Next is writing task two GT, इसमें हमारे पास ओपिनियन बेस्ड ऐसे आ सकते हैं and discussion with opinion essay, तो ये कैटेगरी से इंपॉर्टेंट है गाइस, तो मेक श्योर आप इसकी PREPARATION ज़रूर करें। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट ऐसे टॉपिक्स है जिसके रिलेटेड आपको ऐसे आ सकते हैं और ये टॉपिक्स आपको ज़रूर प्रिपेयर करने चाहिए, इसके रिगार्डिंग आपको आइडियाज़ जनरेट करके रखने चाहिए। जो पहला टॉपिक है वो है social issues, next is environmental problems, art and culture, child development, technology and role of government. तो ये इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं जो इसके रिलेटेड आपको ऐसे आ सकते हैं और इसके रिलेटेड आप ज़रूर प्रैक्टिस करें। So that's it for the video guys. इसमें हमने डिस्कस के लिए पूरा ओवरव्यू देख लिया कि कैसे एग्ज़ाम आ सकते हैं हम हमें February में और कौन सी डेट आपके लिए बढ़िया है in the month of February for both academic and GT students. So हमको उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। So make sure you subscribe to my channel और इसको शेयर भी ज़रूर करें और लाइक भी ज़रूर करें गाइस। Keep supporting us. तो जितनी भी हमने डेट्स देखी हैं इसमें, तो इस पर हर एक वीडियो पे अलग से एक वीडियो आएगी, सेपरेट वीडियो, जिसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे कैसे क्वेश्चन आ सकते हैं आपके पास, उसमें कौन से ऐसे आपको पर्टिकुलरली प्रैक्टिस भी करने हैं। तो बहुत यूज़फुल वीडियोज़ आने वाली हैं। सो कीप सपोर्टिंग अस और आप सब्सक्राइब जरूर करें और शेयर भी करें। So I will see in the next video guys, till then take care, good luck for preparation and thank you guys.